हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अदिति और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। तो आज की वीडियो में हम जो है vartman mein kon kya hai से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। वन और टू क्वेश्चन जो है आपको इसी वीडियो में से देखने को मिलेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स में। तो फ्रेंड्स, जो ये लिस्ट है ये दिसंबर सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक अपडेटेड लिस्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। और अपॉइंटमेंट से जुड़े क्वेश्चन जो हैं एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं, ठीक है। तो आपको अपने एग्जाम से पहले ये टॉपिक ज़रूर देख के जाना है। और इसमें जो है हम जैन टू दिसंबर सेवन तक के इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स डिस्कस करेंगे, एकदम अपडेटेड लिस्ट रहेगी। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर, भारत के जो नए महासर्वेक्षक बने हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा friends option number D, Hitesh Kumar S Makwana जो हैं ये भारत के नए महासर्वेक्षक बन गए हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए, भारतीय सर्वेक्षण भारत का जो है राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन है। इसे जो है 1767 में स्थापित किया गया था। और भारत के जो महासर्वेक्षक होते हैं फ्रेंड्स, ये भारतीय सर्वेक्षण विभाग के प्रमुख हैं। ये जो है ये वाला विभाग ये क्या होता है, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अधीन है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के नए प्रमुख जो हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या रहेगा? Option number A, Alok Sharma जो हैं ये स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी के नए प्रमुख बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करिए तो हमारे क्वेश्चन में बात आई है एसपीजी की। देखिए, SPG stands for special protection group, full forms भी आपको पता होनी चाहिए। तो एसपीजी जो है ये भारत के प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए गठित सशस्त्र बल है और जिसका गठन कब करा गया था? 8 अप्रैल 1985 में विशेष सुरक्षा समूह अधिनियम 1988 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के जो 28वें महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो जो 28 नंबर के डायरेक्टर जनरल बने हैं बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के यानी कि बीआरओ के, उनका नाम है friends Raghu Srinivasan. Option number D जो है आपका करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो बीआरओ की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, इसे हिंदी में सीमा सड़क संगठन कहा जाता है और इसकी स्थापना जो है ये करी गई थी सेवेंथ मई 1960 को। मुख्यालय इसके कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा आपका? Option number B, Anish Shah जो है ये फिक्की के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फिक्की को जो है हिंदी में कहा जाता है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ। इसकी जो स्थापना है ये कब करी गई थी? 1927 में, और मुख्यालय इसकी नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत के जो पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त हैं यानी कि सीआईसी हैं वो कौन बन गए हैं? तो इस क्वेश्चन का आपका right answer option number A है, हीरालाल सामरिया जो है फ्रेंड्स, ये जो है भारत के नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है वो बन गए हैं, फर्स्ट दलित, ठीक है, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो हीरालाल सामरिया जो है ये भारत के बारहवें मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। भारत का जो मुख्य सूचना आयुक्त है ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त केंद्रीय सूचना आयोग का जो है फ्रेंड्स प्रमुख होता है। Next question, research and analysis wing यानी कि रो के जो नए प्रमुख बने हैं उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका है आपका option number B, Ravi Sinha जो है ये रो के नए चीफ बन गए हैं। क्वेश्चन में हमारी बात आई है रो की, तो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसका जो है फुल फॉर्म है और स्थापना इसकी करी गई थी ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 1968 को। वहीं अगर हम बात करें इसके मुख्यालय की तो रो के मुख्यालय जो है ये न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई हैं वो कौन बन गई हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? Option number A, Jaya Verma Sinha जो है ये रेलवे बोर्ड की जो है पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बात आई है भारतीय रेलवेज की, तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स हम जो है वीडियो में काफ़ी सारे एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते जाते हैं, इससे क्या होगा कि आपको हेल्प मिलेगी आपकी एग्जाम के टाइम पे। तो जो रेलवे, भारतीय रेलवे है इसकी स्थापना हुई थी 16 अप्रैल 1853 को और मुख्यालय इसके न्यू दिल्ली में है। वहीं जो हमारे प्रेजेंट टाइम में रेलवे मंत्री हैं उनका नाम है अश्विनी वैष्णव। नेक्स्ट देखिए, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, justice Prakash Srivastava जो है ये एनजीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो एनजीटी का फुल फॉर्म है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिसकी स्थापना हुई थी 18 अक्टूबर 2010 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, भारतीय नौसेना के जो नए उप प्रमुख बन गए हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो जो न्यू वाइस चीफ बन गए हैं हमारी इंडियन नेवी के, उनका नाम है friends vice admiral Tarun Sobti. Option number A correct answer रहेगा। हर क्वेश्चन में आपको जो है मैं साथ साथ में इमेजेस भी शो करवा रही हूँ, इससे क्या होता है क्वेश्चन जो है आपको लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा। अगर आप इमेज के थ्रू जो है क्वेश्चन याद रखोगे तो आपको काफ़ी लंबे समय तक क्वेश्चन वो लर्न रहेगा और इससे आपके एग्जाम में आपकी मदद होगी, आपको ईजिली इसके आंसर्स जो है याद रहेंगे। क्वेश्चन में बात आई है भारतीय नौसेना की, तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। और प्रेजेंट में जो हमारे नौसेना प्रमुख है फ्रेंड्स उनका नाम है आर हरि कुमार, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के जो नए महानिदेशक बन गए हैं फ्रेंड्स वो, वो कौन बन गए हैं? तो जो न्यू डायरेक्टर जनरल बन गए हैं आरपीएफएस के, उनका नाम है Manoj Yadav. Option number C is the correct answer.
RPFS stand for railway Suraksha Bal Seva. स्थापना इसकी हुई थी सितंबर 1959 को। हेडक्वार्टर्स इसके कहाँ है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, भारतीय फ़िल्म और टेलीविज़न संस्थान एफटीआईआई के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, R Madhavan. FTII का फुल फॉर्म है भारतीय फ़िल्म और टेलीविज़न संस्थान। स्थापना इसकी जो है 1960 में की गई थी और फ्रेंड्स इसके जो मुख्यालय हैं ये महाराष्ट्र के पुणे में है। निदेशक कौन है करंट में इसके? भूपेंद्र कैंथोला। नेक्स्ट देखिए, भारत के सोलिसिटर जनरल जो हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number C, Tushar Mehta जो हैं ये भारत के नए सोलिसिटर जनरल बन गए हैं। सोलिसिटर जनरल जो है वो होता कौन है? तो इसके बारे में हम जानते हैं। तो भारत के जो लिए सोलिसिटर जनरल है ये देश का दूसरा कानून अधिकारी है, ठीक है, जो कि अटॉर्नी जनरल होता है ना, जो उसकी सहायता करता है। नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें नंबर के महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो न्यू डीजी बन गए हैं जो इंडियन कोस्ट गार्ड के ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के, उनका नाम है Rakesh Pal. Option number C correct answer रहेगा आपका इस क्वेश्चन का। आईसीजी को जो है हिंदी में भारतीय तटरक्षक बल कहा जाता है। स्थापना इसकी 1978 में हुई थी। मुख्यालय इसके जो है वो न्यू दिल्ली में है और अतिरिक्त महानिदेशक हैं जो इसके, उनका नाम है एस परमेश। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो नए निदेशक बने हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Praveen Sood. CBI की जो हिंदी में फुल फॉर्म है वो है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो। स्थापना इसकी कब करी गई थी? फ़र्स्ट अप्रैल 1963 को और मुख्यालय इसके कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत के जो नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं फ्रेंड्स, वो कौन बने हैं? तो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बन गए हैं जो इंडिया के, उनका नाम है Praveen Kumar Srivastava. Option number A जो है आपका करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। सीवीसी की फुल फॉर्म होती है हिंदी में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त। स्थापना इसकी कब हुई थी? 11 फरवरी 1964 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी। जो हमारी लास्ट टेन मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है फ्रेंड्स, वो लॉन्च हो चुकी है। इसी के साथ जो हमारी इंडियन Polity की पेड पीडीएफ है वो भी लॉन्च हो चुकी है। अगर आपको दोनों पेड पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट जो है विजिट कर सकते हैं www.ravibooks.pdf.com के नाम से है। लास्ट टेन मंथ्स की जो करंट अफेयर की पेड पीडीएफ है, इसमें जो है आपको टॉपिक वाइज Current Affairs के क्वेश्चंस मिलेंगे। एकदम अपडेटेड पेड पीडीएफ रहती है, तो आप ज़रूर इसे बाई करिए अपने एग्जाम से पहले। और अगर आपको इंडियन Polity पढ़नी है तो आप इस पेड पीडीएफ को भी ज़रूर बाई करिएगा। दोनों ही पेड पीडीएफ के लिंक जो है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड करवा दूंगी, आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा और वहाँ से आप जो है ईजिली इनको बाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हमारा।
भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि BARC के जो चौदहवें निदेशक बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Vivek Bhasin. तो विवेक भसीन जो है ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के चौदहवें निदेशक बन गए हैं। स्थापना इसकी हुई थी फ्रेंड्स थर्ड january 1954 को और मुख्यालय इसके कहाँ है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, भारत के जो नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है यानी कि सीडीएस हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या है? Option number C Anil Chauhan जो है ये भारत के न्यू सीडीएस बन गए हैं। सीडीएस के जो पद का गठन है फ्रेंड्स ये करा गया था एक january 2020 में और भारत के जो पहले सीडीएस थे उनका क्या नाम था? जनरल बिपिन रावत जी। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू की वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं उनका क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा आपका option number B Rekha Sharma जो है ये एनसीडब्ल्यू की वर्तमान अध्यक्ष हैं। एनसीडब्ल्यू को हिंदी में कहा जाता है राष्ट्रीय महिला आयोग, जिसका गठन कब हुआ था? 1992 में और न्यू दिल्ली में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं वो कौन बन गई हैं? Right answer is option C Ravneet Kaur जो हैं ये भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की जो है पहली महिला अध्यक्ष बन गई हैं। फ्रेंड्स भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है इसकी स्थापना हुई थी फोर्टीन अक्टूबर 2003 को और न्यू दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स है। नेक्स्ट है आपका सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के जो नए महानिदेशक बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number C Nitin Agarwal जो हैं ये न्यू डायरेक्टर जनरल बन गए हैं बीएसएफ के। बीएसएफ को हिंदी में क्या कहा जाता है? सीमा सुरक्षा बल। और स्थापना इसकी कब हुई थी? फर्स्ट दिसंबर 1965 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के जो नए डिप्टी गवर्नर हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा आपका? Option number D Swaminathan Janakiraman. तो आरबीआई के प्रेजेंट में चार डिप्टी गवर्नर हैं, उनमें से जो एक नए नियुक्त हुए हैं उनका नाम है स्वामीनाथन जानकीरमन। क्वेश्चन में हमारे बात आई है भारतीय रिजर्व बैंक की यानी कि आरबीआई की। तो देखिए आरबीआई की जो स्थापना है फ्रेंड्स ये हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। प्रेजेंट टाइम में जो गवर्नर है आरबीआई के उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है शक्तिकांत दास। और वर्तमान में आरबीआई के कितने डिप्टी गवर्नर हैं? चार। उनके नाम मैं आपको बता देती हूँ। तो स्वामीनाथन जानकी रमन, माइकल पात्रा, राजेश्वर राव और टी रविशंकर। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए कानून मंत्री बन गए हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो न्यू लॉ मिनिस्टर बन गए हैं हमारे Arjun Ram Meghwal. Option number A is the correct answer. Next है, नीति आयोग के जो नए सीईओ बने हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number A B V R Subrahmanyam जो हैं ये नीति आयोग के नए सीईओ बन गए हैं।
क्वेश्चन में बात आई है नीति आयोग की, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान इसे कहा जाता है और इसकी स्थापना करी गई थी फर्स्ट january 2015 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। प्रेजेंट टाइम में जो अध्यक्ष है इसके वो है हमारे देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी। नेक्स्ट है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के जो नए महानिदेशक हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर आपका रहेगा friends option number D, Janardan Prasad. GSI को हिंदी में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण कहा जाता है और 4 मार्च 1851 को इसकी स्थापना करी गई थी। कोलकाता में जो है इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, K B Shaji जो हैं ये नाबार्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नाबार्ड को हिंदी में कहा जाता है फ्रेंड्स राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, नाबार्ड का फुल फॉर्म है और स्थापना इसकी हुई थी 1982 में। मुख्यालय इसके जो है वो मुंबई में है। नेक्स्ट है, भारत के जो नए औषधि महानियंत्रक हैं यानी कि डीसीजीआई हैं वो कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं Rajiv Singh Raghuvanshi. Option number B correct answer रहेगा। औषधि महानियंत्रक जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना हुई थी 14 अगस्त 2019 को और नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। नेक्स्ट देखिए, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष हैं वो कौन बन गए हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, Samir V Kamat जो हैं ये डीआरडीओ के जो हैं नए अध्यक्ष बन गए हैं। डीआरडीओ को हिंदी में कहा जाता है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। स्थापना कब हुई थी? 1958 में। मुख्यालय इसके जो हैं वो न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की जो पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? तो वो कौन बनी है? Draupadi Murmu ji. Option number C correct answer रहेगा। तो प्रेजेंट टाइम में जो भारत के उपराष्ट्रपति हैं उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो जगदीप धनखड़ जो हैं चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं हमारे देश के और करंट में ये हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल बन गए हैं उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका क्या है? Option number A, R Venkataramani जो है फ्रेंड्स ये जो है भारत के नए अटॉर्नी जनरल बन गए हैं। आर वेंकटरमनी जो है ये भारत के कौन से नंबर के महान्यायवादी बने हैं? सोलहवें नंबर के। नेक्स्ट देखिए, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के जो महानिदेशक बने हैं वो कौन बने हैं? Right answer is option D, Satyanarayan Pradhan जो हैं ये एनसीबी के नए डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। एनसीबी को हिंदी में इसका फुल फॉर्म होता है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, जिसकी की स्थापना हुई थी 17 मार्च 1986 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं वो कौन बने हैं? Right answer is option A, Arun Kumar Mishra जो है ये एनएचआरसी के नए अध्यक्ष बन गए हैं।
एनएचआरसी को हिंदी में इसका फुल फॉर्म होता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और इसकी स्थापना हुई थी ट्वेल्थ अक्टूबर 1993 को। मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number B, Rajiv Kumar जो हैं ये भारत के नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन गए हैं। और फ्रेंड्स करंट में जो हमारे उप चुनाव आयुक्त हैं उनका नाम है अजय भादु। ये भी आपको याद रखना है, ये भी अपॉइंटमेंट से जुड़ा है। निर्वाचन आयुक्त कौन है करंट में हमारे? अनूप चंद पांडे और अरुण गोयल। नेक्स्ट देखिए, भारतीय थल सेना के जो नए प्रमुख बने हैं वो कौन बने हैं? तो न्यू चीफ बन गए हैं इंडियन आर्मी के, उनका नाम है friends Manoj Pande. Option number B जो है करेक्ट आंसर रहेगा आपका। इंडियन आर्मी की बात आई है हमारे क्वेश्चन में, हिंदी में इसे भारतीय थल सेना कहा जाता है। स्थापना इसकी फर्स्ट अप्रैल 1895 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। और करंट में जो हमारे इंडियन आर्मी के उप प्रमुख है फ्रेंड्स, उनका नाम है M V Suchindra Kumar. Next question देखिए, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की जो अध्यक्ष हैं उनका क्या नाम है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का आपका रहेगा option number D, Madhabi Puri Buch. SEBI को जो है हिंदी में कहा जाता है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। स्थापना कब हुई थी? ट्वेल्थ अप्रैल 1992 में और मुख्यालय इसके मुंबई में है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? राइट आंसर रहेगा option number D, Sanjay Kumar Agarwal. Important point की बात करें तो सीबीआईसी को जो है हिंदी में कहा जाता है, फुल फॉर्म इसका केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड। स्थापना कब हुई थी? फर्स्ट january 1964 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ जो हैं वो कौन बने हैं? Right answer option number C है आपका, अमित अग्रवाल जो हैं ये भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ बन गए हैं। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण की जो स्थापना है ये हुई थी 28 जनवरी 2009 को और मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं यानी कि सीजेआई हैं वो कौन बने हैं? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number D, Dhananjay Yashwant Chandrachud जो हैं ये भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के जो अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number C, S Somanath जो हैं ये इसरो के करंट में अध्यक्ष हैं। इसरो की बात आई है तो हिंदी में इसरो को क्या कहा जाता है? फुल फॉर्म इसका भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसकी स्थापना करी गई थी फिफ्टींथ अगस्त 1969 को और संस्थापक कौन थे इस तो इसरो के? विक्रम साराभाई।
नेक्स्ट देखिए, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स, वो कौन बने हैं? Right answer is option number A, Roger Binny जो हैं ये बीसीसीआई के नए अध्यक्ष बने हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की बात करें तो इसकी स्थापना 1928 में हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। करंट में जो इसके सचिव हैं उनका नाम है जय शाह और उपाध्यक्ष का नाम है राजीव शुक्ला। नेक्स्ट देखिए, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओए की पहली महिला अध्यक्ष जो है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? Right answer is option number B, PT Usha, जो कि एक एथलीट हैं, ये आईओए की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। आईओए की फुल फॉर्म है हिंदी में भारतीय ओलंपिक संघ। स्थापना कब हुई थी इसकी? 1927 में, और जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी की जो नई महानिदेशक है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number B, Rashmi Shukla जो है ये एसएसबी की नई महानिदेशक है। एसएसबी की बात आई है, सशस्त्र सीमा बल इसको हिंदी में कहा जाता है। स्थापना एसएसबी की हुई थी ट्वेंटी दिसंबर 1963 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए के जो नए महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या है? Option number A, Subodh Kumar. NTA की स्थापना हुई थी 2017 में, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी और विज्ञान मंत्रालय के जो नए मंत्री बने हैं उनका क्या नाम है? Option number A is the correct answer, Kiren Rijiju जो हैं ये पृथ्वी और विज्ञान मंत्रालय के नए मंत्री बने हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो नए लेखा महानियंत्रक हैं यानी कि सीजीए हैं वो कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका रहेगा option number B, S S Dubey. तो एस एस दुबे जो है ये इंडिया के न्यू सीजीए बन गए हैं। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चंस के लेवल देख के पता चल रहा होना कि कितने सिलेक्टेड क्वेश्चन इसमें मैंने इंक्लूड करे हैं और सभी जो है आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एकदम अपडेटेड लिस्ट है, ठीक है। अगर आप ये अपडेटेड लिस्ट देख के जाते हो अपने एग्जाम से पहले तो फॉर श्योर आपको इसी वीडियो में से जो है क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपके एग्जाम के टाइम में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें इस क्वेश्चन से रिलेटेड तो एस एस दुबे जो है ये अट्ठाईसवें लेखा महानियंत्रक बने हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर ए आपका डॉक्टर मनोज सोनी जो है ये यूपीएससी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। यूपीएससी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं। तो स्थापना यूपीएससी की हुई थी एक अक्टूबर 1926 को, मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number B, Nitin Gupta जो हैं ये सीबीडीटी के नए अध्यक्ष बन गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं तो सीबीडीटी की स्थापना हुई थी एक जनवरी 1964 को, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number C, Ajit Kumar Mohanty.
परमाणु ऊर्जा आयोग जो है इसका गठन हुआ था थर्ड अगस्त 1948 को। मुख्यालय कहाँ पे है? महाराष्ट्र के मुंबई में। नेक्स्ट है, हॉकी इंडिया के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A, Dilip Tirkey जो हैं ये हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो स्थापना इसकी हुई थी 2009 में, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी कि एनएचएआई के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? Right answer is option number A, Santosh Kumar Yadav. आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। तो एनएचएआई की स्थापना हुई थी 1988 में, मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बाईसवें विधि आयोग यानी कि लॉ कमीशन बने हैं जो उसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी, न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी जो है फ्रेंड्स ये बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट is राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी कि एनएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा आपका? Option number D, Rajeev Laxman Karandikar जो है ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। एनएससी की अगर हम बात करें इसके गठन की तो 2005 में इसे गठित करा गया था। मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है, मेरी मेहनत पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमारा हौसला बढ़ता है और नेक्स्ट मैं आपको जो है वीडियो अच्छी अच्छी प्रोवाइड करवाऊंगी, इससे मुझे मोटिवेशन आती है। अगर आप वीडियो को लाइक करते हो, अच्छा सा कमेंट करोगे तो इससे जो है मैं मोटिवेट हो जाऊंगी और नेक्स्ट टाइम आपके लिए और अच्छे टॉपिक पे जो है वीडियो लेकर आऊँगी, ठीक है। तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपका लाइक और शेयर ही है जो हमें मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और कमेंट बॉक्स में जो है आप मुझे अपना फीडबैक दे सकते हैं कि वीडियो आपको कैसी लगी। इतने कम समय में आपको इतना अच्छा कंटेंट कोई भी नहीं प्रोवाइड करवाएगा, ये मैं लिख के देती हूँ। जो हमारा कंटेंट होता है Current Affairs By Ravi का, वो यूट्यूब पे बेस्ट कंटेंट होता है Current Affairs का, ये मैं आपको गारंटी के साथ जो है वो बोल सकती हूँ, ठीक है। तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और जो न्यू स्टूडेंट है चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस का जो है नोटिफिकेशन मिलता रहेगा अगर आप चैनल को अच्छे से सब्सक्राइब कर लेते हो। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के जो नए रक्षा सचिव बने हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? राइट आंसर इसका क्या रहेगा आपका? Option number A, Aramane Giridhar जो हैं ये नए रक्षा सचिव बन गए हैं भारत के। नेक्स्ट है, भारत के जो नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सीएजी बन गए हैं वो कौन बन गए हैं? क्या राइट आंसर है? Option number B, Girish Chandra Murmu. Next देखिए, भारत तिब्बत, तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी कि आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number B, Anish Dayal Singh जो हैं ये आईटीबीपी के नए जो हैं डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। आईटीबीपी की बात आई है तो भारत तिब्बत सीमा पुलिस इसका, पुलिस बल इसका फुल फॉर्म है हिंदी में। आईटीबीपी की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स 24 अक्टूबर 1962 को और नई दिल्ली में इसके जो है हेडक्वार्टर्स हैं।
नेक्स्ट देखिए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स, वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, M Jagdish Kumar. UGC की बात आई है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग इसका फुल फॉर्म है हिंदी में। स्थापना इसकी 1956 को हुई थी, मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में लोकेटेड है। नेक्स्ट आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे जाने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी जो हमारी लास्ट टेन मंथ्स की Current Affairs की पेड पीडीएफ है फ्रेंड्स, वो लॉन्च हो चुकी है। इसी के साथ इंडियन Polity की पेड पीडीएफ भी लॉन्च हो चुकी है। दोनों पेड पीडीएफ जो है आपके Ravi Sir ने खुद डिज़ाइन करी हैं। इसमें जो है बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाया गया है। अगर आपको बाई करनी है तो आप हमारी website W W dot Ravi books P D F dot com जो है विजिट कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे दोनों पेड पीडीएफ के, आप वहाँ पे क्लिक करके इनको जो है डायरेक्टली बाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अपने एग्जाम से पहले इन दोनों पेड पीडीएफ्स को ज़रूर बाय करें और अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन को जो है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के जो नए उपाध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Suman K Bery जो हैं ये न्यू वाइस चेयरमैन बन गए हैं नीति आयोग के। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी कि ए I F F के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा option number A, Kalyan Chaubey. A I F F जो है इसे हिंदी में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ कहा जाता है। स्थापना इसकी जो है ट्वेंटी थर्ड जून 1937 को हुई थी और जो इसके हेडक्वार्टर्स हैं फ्रेंड्स वो है नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, राज्यसभा के जो नए महासचिव बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Pramod Chandra Modi जो हैं ये राज्यसभा के नए महासचिव बने हैं। वहीं अगर हम बात करें राज्यसभा के उपसभापति की तो उनका नाम क्या है? हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के जो विपक्ष के नेता हैं फ्रेंड्स उनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे और राज्यसभा में सदन के नेता का क्या नाम है? पीयूष गोयल। नेक्स्ट देखिए, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए जो हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B, Ajit Doval जो हैं ये भारत के जो हैं नए एनएसए बने हैं। एनएसए जो है इसे हिंदी में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कहा जाता है। इस पद का जो गठन है फ्रेंड्स ये हुआ था 1998 में और जो हमारे देश के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं उनका क्या नाम है? पंकज कुमार सिंह। ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन यानी कि एबीसी के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Srinivas K Swami. ABC जो है इसे हिंदी में ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन कहा जाता है। 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और मुंबई में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत के प्रवर्तन निदेशालय के प्रभारी निदेशक के रूप में जो है किसे नियुक्त किया गया है? Right answer is option number D, Rahul Naveen.
ईडी जो है इसकी स्थापना हुई थी एक मई 1956 को और नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रेस सूचना ब्यूरो यानी कि पीआईबी के जो नए प्रधान महानिदेशक हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number C, Manish Desai जो हैं ये पीआईबी के नए प्रधान महानिदेशक बने हैं। प्रेस सूचना ब्यूरो की बात आई है क्वेश्चन में, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता दूं। इसकी स्थापना 1919 में हुई थी, मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, National Association of Software and Services Companies के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो जो नैसकॉम के नए प्रेसिडेंट हैं वो बन गए हैं friends Rajesh Nambiar. Option number B जो है आपका करेक्ट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। NASSCOM stands for National Association of Software and Services Companies, जिसकी की स्थापना हुई थी फर्स्ट मार्च 1988 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की नई प्रधान महानिदेशक जो हैं वो कौन बन गई हैं? तो वो बन गई हैं doctor Vasudha Gupta. Option number D correct answer है। Next is National Cadet Corps यानी कि एनसीसी के जो नए महानिदेशक बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number D, Gurbir Pal Singh. NCC से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताती हूँ। तो स्थापना इसकी 1948 में हुई थी, मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है और उप महानिदेशक हैं जो एनसीसी के प्रेजेंट टाइम में, उनका नाम है वीएम रेड्डी। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्राधिकरण यानी कि एनएएसी के नए निदेशक जो हैं वो कौन बने हैं? तो क्या राइट आंसर रहेगा आपका? Option number A, Ganesan Kannabiran जो है फ्रेंड्स ये जो है राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्राधिकरण के नए जो है डायरेक्टर बने हैं। एनएएसी की जो स्थापना है ये हुई थी 1994 में और मुख्यालय इसके जो है वो बेंगलोर में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय बास्केटबॉल महासंघ यानी कि बीएफआई के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? Right answer is option number A, Aadhav Arjun. BFI को हिंदी में भारतीय बास्केटबॉल महासंघ कहा जाता है। 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के जो नए उप प्रमुख यानी कि वाइस चीफ बन गए हैं इंडियन एयरफोर्स के, वो कौन बन गए हैं? Right answer is option number A, Ashutosh Dixit. Important points discuss करते हैं तो भारतीय वायुसेना की बात आई है, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स डिस्कस करते हैं। भारतीय वायुसेना की जो स्थापना है ये हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को। मुख्यालय इसकी नई दिल्ली में है। करंट में जो वायुसेना प्रमुख है उनका नाम है air chief marshal Vivek Ram Chaudhari और महानिदेशक का नाम है संजीव कपूर। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वाणिज्य और उद्योग संघ यानी कि एसोचैम के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने हैं? तो वो बन गए हैं Ajay Singh. Option number C correct answer रहेगा। एसोचैम जो है इसको हिंदी में कहा जाता है भारतीय वाणिज्य और उद्योग संघ। 1920 में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए, Steel Authority of India Limited यानी कि सेल के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो कौन बने हैं? वो कौन बने हैं? Amarendu Prakash. Option number A जो है करेक्ट आंसर है।
सेल को हिंदी में कहा जाता है steel authority of India limited. स्थापना इसकी जो है 19 जनवरी 1954 को हुई थी। मुख्यालय इसके जो है नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, institute of chartered accountant of India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर क्या है? Option number D, Aniket Sunil Talati जो है फ्रेंड्स, ये जो है आईसीएआई के नए प्रेसिडेंट बने हैं। आईसीएआई की जो स्थापना है ये कब हुई थी? 1 जुलाई 1949 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद यानी कि डीएससीआई के जो नए अध्यक्ष हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number C, Pramod Bhasin जो हैं ये डीएससीआई के जो नए अध्यक्ष हैं वो बन गए हैं। डीएससीआई का गठन हुआ था अगस्त 2008 में। मुख्यालय इसके जो है उत्तर प्रदेश के नोएडा में है। करंट में जो सीईओ हैं इसके वो हैं विनायक गोडसे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि एनएचए के जो नए निदेशक हैं वो कौन बने हैं? Right answer is option number C, Praveen Sharma. Next is वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? राइट आंसर आपका क्या रहेगा? Option number D, Nallathambi Kalaiselvi जो हैं ये सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक बनी है। सीएसआईआर जो है इसका फुल फॉर्म होता है council of scientific and industrial research. स्थापना इसकी हुई थी 26 सितंबर 1942 को। मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के नए महानिदेशक जो हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Himanshu Pathak. ICAR का फुल फॉर्म है Indian council of agriculture research, जिसकी स्थापना हुई थी 15 जुलाई 1929 में। मुख्यालय इसके जो है वो नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, खादी और ग्रामोद्योग आयोग के जो नए सीईओ हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर क्या है? Option number B, Vineet Kumar. KVIC का फुल फॉर्म है Khadi and village industries commission, जिसकी स्थापना 1956 को हुई थी। मुंबई में इसके मुख्यालय है और करंट में जो मनोज कुमार है फ्रेंड्स ये इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने हैं? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A, Nand Kishore Singh. Next देखिए, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Right answer is option number C, Neena Singh, और इन्हें जो है ये अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो सीआईएसएफ का फुल फॉर्म है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जिसकी स्थापना कब हुई थी? टेंथ मार्च 1969 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के जो नए मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं वो कौन बने हैं? तो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो इंडिया के बने हैं नए, उनका नाम है friends V Anant Nageswaran. Option number A correct answer रहेगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Right answer is option number A, Dinkar Gupta.
एनआईए का फुल फॉर्म है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसकी की स्थापना हुई थी 2009 में और मुख्यालय इसकी नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत डायनेमिक्स लिमिटेड यानी कि बीडीएल के जो नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं फ्रेंड्स, वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा इस क्वेश्चन का? Option number D, M Madhav Rao जो हैं ये बीडीएल के जो हैं नए सीएमडी बन गए हैं। बीडीएल फुल फॉर्म क्या है बीडीएल का? भारत डायनेमिक्स लिमिटेड, और स्थापना इसकी हुई थी 1970 में, हैदराबाद में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number A, Shaktikanta Das. Next is नागरिक उड्डयन महानिदेशालय यानी कि डीजीसीए के जो नए महानिदेशक हैं वो कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा option number B, Vikram Devdutt. DGCA का फुल फॉर्म है directorate general of civil aviation और इसका मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के नए सीईओ जो हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका क्या है? Option number A, G Kamala Vardhan Rao जो हैं फ्रेंड्स, ये जो हैं भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण के नए सीईओ बन गए हैं। एफएसएसएआई जो है इसका फुल फॉर्म होता है food safety and standards authority of India, जिसकी की स्थापना हुई थी फिफ्थ सितंबर 2008 में और नई दिल्ली में इसके मुख्यालय हैं। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने हैं? Right answer is option number A, Vijay Sampla. NCSC का फुल फॉर्म है national commission for scheduled castes and स्थापना इसकी हुई थी 19 फरवरी 2004 को। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर आपका इस क्वेश्चन का रहेगा option number B, G Krishna Kumar जो हैं ये बीपीसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बन गए हैं। BPCL stands for Bharat petroleum corporation limited. स्थापना इसकी 1952 में हुई थी, मुख्यालय इसके महाराष्ट्र के मुंबई में है। नेक्स्ट है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी कि एनएसई के नए एमडी और सीईओ जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं Ashish Kumar Chauhan. Option number A is the correct answer. NSE stand for national stock exchange, मुख्यालय इसके मुंबई में है, स्थापना कब हुई थी? 1992 में। नेक्स्ट है, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के जो नए अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो उनका नाम है Arun Kumar Singh. Option number B सही आंसर है। ओएनजीसी का फुल फॉर्म है oil and natural gas corporation, जिसकी की स्थापना कब हुई थी? 14 अगस्त 1956 को। मुख्यालय इसके कहाँ है? नई दिल्ली में है।
नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण यानी कि एनएमए के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? राइट आंसर रहेगा option number A Kishore Kumar Basa जो हैं ये एनएमए के नए अध्यक्ष बने हैं। NMA stands for National Monuments Authority and स्थापना इसकी हुई थी मार्च 2010 में और मुख्यालय इसके जो हैं ये नई दिल्ली में है। नेक्स्ट है, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष जो हैं उनका क्या नाम है? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D, Om Birla. Lok Sabha के जो नए महासचिव बन गए हैं फ्रेंड्स, उनका नाम है उत्पल कुमार सिंह और ये इनकी इमेज है। नेक्स्ट है, पूर्वी नौसेना की कमान के नए flag officer commanding eastern fleet जो हैं वो कौन बने हैं? तो राइट आंसर इसका रहेगा आपका option number C, Rajesh Dhankhar. Important इसकी बात करें इस क्वेश्चन से रिलेटेड तो flag officer commanding eastern fleet जो है ये भारतीय नौसेना अधिकारी का पद है जो कि पूर्वी बेड़े की कमान संभालता है और पूर्वी नौसेना कमान जो है इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट मार्च 1968 को और इसके मुख्यालय जो है ये आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय रेलवे खानपान और पर्यटन निगम यानी कि आईआरसीटीसी के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का आपका क्या रहेगा? Option number C, Sanjay Kumar Jain. Important इसकी बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है Indian railway catering and tourism corporation. स्थापना इसकी 27 सितंबर 1999 को हुई थी, नई दिल्ली में इसके मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट देखिए, भारत के जो सबसे बड़े वाणिज्यिक बैंक जिसका नाम है भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एसबीआई, इसके जो एमडी हैं फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? तो वो बन गए हैं Vinay Tones. Option number B correct answer रहेगा। SBI stands for State Bank of India और एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई 1955 को। मुख्यालय एसबीआई के जो है ये मुंबई में स्थित है और करंट में जो एसबीआई के अध्यक्ष हैं उनका नाम है दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Bharat heavy electronic electricals limited के नए अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक कौन बन गए हैं? Right answer is option number A, Koppu Sadashiv Murthy. BHEL का फुल फॉर्म है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, जिसकी की स्थापना हुई थी 13 नवंबर 1964 को, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि सिडबी के जो नए उप प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर इसका क्या रहेगा? Option number B, Prakash Kumar जो हैं ये सिडबी के नए उप प्रबंध निदेशक बन गए हैं। सिडबी की बात आई हमारे क्वेश्चन में, SIDBI stands for small industrial development bank of India. स्थापना है इसकी 2 अप्रैल 1990 को और मुख्यालय इसके हैं उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। करंट में जो इसके चेयरमैन और एमडी हैं उनका नाम है शिव सुब्रमण्यम रमन। नेक्स्ट देखिए, आरबीआई ने अपना नया कार्यकारी निदेशक यानी कि ईडी जो है वो किसे नियुक्त करा?
राइट आंसर रहेगा option number A, Manoranjan Mishra को। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी कि एनडीआरएफ के नए महानिदेशक जो हैं फ्रेंड्स, वो कौन बन गए हैं? राइट आंसर रहेगा आपका option number A, Atul Karwal जो हैं, ये एनडीआरएफ के नए डायरेक्टर जनरल बन गए हैं। एनडीआरएफ का फुल फॉर्म है national disaster response force. NDRF की स्थापना हुई थी 19 january 2006 को। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के जो नए विदेश सचिव बने हैं वो कौन बने हैं? तो जो नए फॉरेन सेक्रेटरी बन गए हैं इंडिया के फ्रेंड्स, वो बन गए हैं Vinay Mohan Kwatra. Option number C correct answer रहेगा आपका। Next is power finance corporation यानी कि पीएफसी की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बनी है? Right answer is option number B, Parminder Chopra. Power finance corporation जो है इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1986 को और मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। देखिए आज का हम लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, इसी के साथ वीडियो कंप्लीट हो जाएगी और मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूँगी, जो आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो प्रसार भारती के जो नए सीईओ हैं वो कौन बने हैं? तो वो बन गए हैं Gaurav Dwivedi. Option number C correct answer रहेगा आपका। प्रसार भारती जो है इसकी स्थापना हुई थी ट्वेंटी थर्ड नवंबर 1997 को, मुख्यालय इसके नई दिल्ली में है। तो ये थे हमारे हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वर्तमान में कौन क्या है से जुड़े। ये वीडियो आपको एग्जाम से पहले ज़रूर देख के जानी है। अगर आप ये एक वीडियो देख लेते हो अपॉइंटमेंट्स की तो आपको इसी वीडियो में से जो है आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आपको कोई भी अन्य वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ये एक वीडियो देख लेते हो अपने एग्जाम से पहले। तो ये एक कंप्लीट वीडियो आपने ज़रूर देख के जानी है अपने एग्जाम से पहले बिना स्किप किए हुए। अब मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूँगी जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद, क्योंकि फ्रेंड्स टेस्ट ही है जो आपको बेस्ट बनाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपका टेस्ट का, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी कि एसपीजी के जो नए प्रमुख हैं वो कौन बने हैं? फॉर ऑप्शंस आपकी स्क्रीन के ऊपर है, राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का है, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के जो नए महानिदेशक हैं वो कौन बने हैं? फॉर ऑप्शंस आपके पास हैं, राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में लिख देना है। अगर आप दोनों ही क्वेश्चंस का आंसर जो है वो करेक्टली दे पाते हैं, इसका मतलब कि आप एग्जाम के लिए एकदम रेडी हैं, ठीक है। तो आपने अच्छे से इन दोनों टेस्ट के क्वेश्चंस का आंसर देना है मुझे कमेंट सेक्शन में और एकदम राइट आंसर देना है। और हमारी पेड पीडीएफ के लिए हमारी website W W dot Ravi books P D F dot com ज़रूर विजिट करनी है। दोनों ही पेड पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेकआउट कर लीजिएगा, दोनों पेड पीडीएफ के लिंक मैं डाल दूँगी, वहाँ से आप इजीली बाई कर सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाइए। अपने सभी आने वाले अपकमिंग एग्जाम्स जो हैं उन्हें क्रैक करिए इन दोनों पेड पीडीएफ्स की हेल्प से, ठीक है। तो अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। ये अपॉइंटमेंट्स का टॉपिक जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अपॉइंटमेंट्स हमने कर ली, कल हमने अवार्ड्स एंड ऑनर्स करे थे, तो हम जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, वही टॉपिक्स जो हैं डिस्कस करेंगे। तो अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.